हृदय में भगवान परमात्मा रूप में बैठे हैं, क्या वो हमारे नाम जप नहीं सुनते होंगे? वो सब देख रहे हैं, लेकिन क्या वो हमें नहीं देख रहे हैं नाम जपते हुए? क्या वो हमारे प्रयास को नहीं देख रहे हैं? ऑब्वियसली वो हमारे प्रयास भी देख रहे होंगे। तो क्यों रोना धोना, क्यों उदासी, क्यों निराशा, क्यों भयभीत होना, क्यों अविश्वास करना? आप उस गाड़ी में बैठे हैं जो सही दिशा में जा रही है और एक दिन आपके लक्ष्य पे आपको पहुंचा देगी। तो क्यों भयभीत होना है, क्यों अविश्वास करना है? और ये गाड़ी वो गाड़ी नहीं है जिसका रास्ते में खराबी होगी या कोई फ्यूल ख़त्म हो जाएगा। ये गाड़ी आपको फुल स्पीड से लेके जाएगी आपके लक्ष्य तक। आपको लक्ष्य नहीं भी पता होगा, लक्ष्य भी आपका निर्धारित करेगी ये नाम जप की गाड़ी। और आपके लक्ष्य निर्धारित करने में पूर्ण सहयोग, पूर्ण सहयोग करेगी ये गाड़ी, है ना। एक खतरा मुझे दिखाई देता है जो, वो ये है कि ध्यानपूर्वक जप किया तो आप इस शरीर के को छोड़ने के बाद आध्यात्मिक शरीर प्राप्त करेंगे और सीधे गोलोक वृंदावन पहुंच जाएंगे, ठीक है। लेकिन यदि ध्यानपूर्वक नाम जप नहीं किया तो वो आपके पुण्य इकट्ठे हो जाएंगे, ठीक है, कि नाम ले रहे हैं तो वो पुण्य के रूप में आपको आपका इकट्ठा हो जाएगा, सुकृतियाँ इकट्ठी हो जाएगी, और वो पुण्य आपको उच्च लोकों तक, शरीर त्याग, ये शरीर त्याग करने के बाद उच्च लोकों तक लेके जाएगा। और उच्च लोकों में जब तक आपके पुण्य समाप्त नहीं होते तब तक रहना पड़ेगा वहाँ पे। और वहाँ पे वैसे भी समय लंबा होता है, यहाँ के जब छः महीने बीत जाते हैं तो उच्च लोकों में किसी में एक दिन, किसी में सिर्फ एक रात के, ऐसे ऐसे बीतता है, वहाँ का स्लो चलता है टाइम। तो जब वहाँ पे आप होंगे, आपके पुण्य समाप्ति का समय होगा और फिर आपको वहाँ से फेंका जाएगा। भगवत गीता भी कहती है कि आपके पुण्य समाप्त होते ही आपको फिर धरती पे डाल दिया जाएगा। तो जब वहाँ से आपको यहाँ पे छोड़ा जाएगा तब तक कलयुग अपने उस चरण तक पहुँच चुका होगा जहाँ पे आप नाम, ध्यान, जप, मंदिर, धाम कुछ भी नहीं पाएंगे। कलयुग उस उस सीमा तक जाने वाला है जहाँ पे आप आपको आपको मंदिर दर्शन नहीं मिलेंगे, भक्तों का संग नहीं मिलेगा आपको, किस कुछ। ये एक खतरा दिखाई देता है अगर ध्यान से नाम जप नहीं करते हैं तो। वैसे तो नाम जप हर हाल में कल्याण करता है, लेकिन ध्यान से नहीं करने पर, अच्छे से हरिनाम हृदय से नहीं पुकारने पर, ये एक छोटा खतरा जो मेरी छोटी बुद्धि कहती है, ये खतरा मुझे दिखाई देता है। हम देखते हैं भगवत गीता में भगवान कहते हैं कर्म करना आपके हाथ में है, फल आपके हाथ में नहीं है। क्योंकि प्रयास करना हमारे हाथ में है, फल तो श्री हरि देंगे, फल तो हमारे हाथ में है नहीं, लेकिन निश्चित है फल अच्छा ही मिलेगा। भगवत मार्ग में नेगेटिव कभी नहीं मिल सकता, ऑलवेज पॉजिटिव मिलता है। आपके प्रयास का फल हो सकता है आपको दिखाई ना दे रहा हो, आपको नजर ना आ रहा हो, ऐसा लग रहा हो कि कुछ हो ही नहीं रहा, लेकिन ये भरोसा, विश्वास दृढ़ निश्चय रखिए कि हंड्रेड परसेंट आपके प्रयास का फल मिलेगा ही, मिलेगा ही, निश्चित है। परम दयालु नामी आपके प्रयास को देख के आपको रिजल्ट हंड्रेड परसेंट देंगे। वो तो परम दयालु हैं। आपका नाम कोई पुकारता है तो आपके हृदय में दया उत्पन्न हो जाती है। आप तो अंश मात्र हैं, वो विभू परम दयालु, वो उनका नाम जब आप पुकारेंगे तो क्या उनके हृदय में आपके प्रति दया उत्पन्न नहीं होगी? वो आपका ध्यान रखेंगे। कितने आचार्यों का हम उदाहरण देख चुके हैं, कितने आ, कितने भक्तों का हम उदाहरण देख चुके हैं कि नाम जप से या मन से या हृदय से प्रयास करने से भगवान ने स्वयं रेसिप्रोकेट किया उनके साथ। एक अरब देश की एक लड़की थी, रबिया नाम है उनका, तो वो अपने भगवान के प्रति या उनके नाम के प्रति, मैं नहीं जानती कि वो, वो किस रूप में भगवान की सेवा या भगवान का नाम पुकारती थी, लेकिन वो अपने भगवान के प्रति इतनी प्रेममयी स्थिति में थी। उनकी एक पोइट्री में ये लिखा हुआ पाया जाता है कि हे नाथ, स्वर्ग की इच्छा, नरक का भय या इस संसार के सुख, इनमें से भी किसी भी चीज़ की प्राप्ति के लिए अगर मैं आपका नाम जप रही हूँ तो कृपया नरक के दरवाजे मेरे लिए खोल दीजिए, स्वर्ग के दरवाजे मेरे लिए हमेशा के लिए बंद कर दीजिए और संसार में जितने दुख हैं वो सब मुझे दे दीजिए। और यदि मैं आपके प्रेम की प्राप्ति के लिए आपका नाम जप रही हूँ तो मुझे आपका प्रेम प्रदान कीजिए। जाति, देश, कुछ भी विशेषता श्रीहरि नहीं देखते, वो सिर्फ आपका प्रयास, आपका प्रेम, आपका समर्पण देखते हैं। एक जापक को थोड़ी चाह, एक निष्ठा और एक लक्ष्य, और कुछ नहीं चाहिए। आपकी चाहत होनी चाहिए नाम जप की, निष्ठा दृढ़ होनी चाहिए और लक्ष्य पता होना चाहिए। एक जापक के लिए ये सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ें हैं जो जापक को, नाम जापक को आगे बढ़ने में सहायता करती है। एक जगह पे प्रभुपाद के एक लेक्चर में मैं सुन पा रही थी, if you take bhakti as sentiment then you will create disturbance, that is the instruction of Rupa Goswami. ये श्रील प्रभुपाद बताते हैं कि अगर आप सेंटिमेंटल होकर भक्ति करेंगे तो आप डिस्टर्बेंस क्रिएट करेंगे समाज में भी, अपने जीवन में भी। तो सेंटिमेंटल होकर भक्ति नहीं करनी है, ये रूप गोस्वामी के इंस्ट्रक्शंस हैं। तो भक्ति केवल इमोशंस नहीं है, भक्ति केवल सेंटिमेंट्स नहीं है, केवल भावनाओं का नाम भक्ति नहीं है। मन और बुद्धि साथ साथ लेके चलना होगा, दिमाग से काम लेके आगे भक्ति में बढ़ना होता है। सेंटिमेंट से भक्ति नहीं चलती, सेंटिमेंट से सिर्फ डिस्ट्रक्शन होता है और कुछ नहीं होता। और वो डिस्ट्रक्शन खुद को भी परेशान करता है, दूसरों को परेशान करता है, समाज को परेशान करता है, परिवार को परेशान करता है। तो वो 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 सेंटिमेंट सबकी परेशानी का कारण बन जाता है। और कई बार हमें पता भी नहीं लगता कि वो हम सिर्फ सेंटिमेंट में ही भक्ति के नाम पे आगे बढ़ते जा रहे हैं। जब कुछ साल बीत जाते हैं, कुछ समय बीत जाता है, तो समझ में आता है कि हम तो सिर्फ सेंटिमेंटल हो रहे थे। तभी वो छूट जाता है, वो सब नाम जब भी छूट जाता है, क्योंकि सेंटिमेंट्स में की गई भक्ति छूटेगी या फिर डिस्ट्रक्शन करेगी। इसीलिए ये बोला जाता है कि हमेशा भक्तों के संग में या गुरु के आश्रय में भक्ति कीजिए, है ना। भक्तों का संग रहेगा तो उसको सत्संग बोलते हैं। सत्संग में भक्ति कीजिए। जो जो सत्संग में जो भक्ति होती है वो सेंटिमेंटल नहीं रहेगी। सत्संग हंड्रेड परसेंट शुभ फल प्रदान करने वाला होता है। गुरु आश्रय में या भक्तों के आश्रय में या भक्तों के संग में बैठ के जो भजन किया जाता है, नाम जप किया जाता है, वो होता है सत्संग। अकेले बैठ के हो सकता है आप डिस्ट्रक्शन कर दें, परंतु जब आप सत्संग करते हैं, भक्तों का संग करते हैं, तो आप सेंटिमेंटल दायरे से ऊपर उठते हैं और प्रैक्टिकली, साइंटिफिकली और ब्रेन से भक्ति भजन करते हैं। वो आपके लक्ष्य तक आपको लेके जाती है। सारे संसार के संग में अरुचि उत्पन्न जो कर, सारे संसार के आकर्षण में अरुचि जो उत्पन्न करते, वो सत्संग है। और ऐसे सत्संग में श्री हरि अवश्य उपस्थित रहते हैं। श्रीमद् भा श्रीमद् भागवतम में भी भगवान बोलते हैं कि जैसा मैं सत्संग करने वालों के वश में रहता हूँ या सत्संग में जितना मैं प्रसन्न रहता हूँ, उतना मैं वेदों का अध्ययन करने वालों से नहीं होता, व्रत पालन करने वालों से, यज्ञ करने वालों से, यम नियमों का बहुत सख्ती से पालन करने वालों से, हठ योग करने वालों से मैं उतना प्रसन्न नहीं होता जितना मैं सत्संग ग्रहण या स्वीकार करने वालों से मैं प्रसन्न होता हूँ और उनके उनके साथ उपस्थित रहता हूँ सत्संग में। सत्संग का एक उदाहरण हम रामायण में देखते हैं, शबरी का उदाहरण देखते हैं कि शबरी किस भील जाति से थी, तो लेकिन शबरी को साधु संग मिला, सत्संग मिला, गुरु का आश्रय मिला, तो वही शबरी से श्री रामचंद्र मिलने आए। ये सत्संग का इफेक्ट है जो शबरी से श्री रामचंद्र मिलने आए। तो ये सत्संग का का एक उदाहरण है। शास्त्रों में हजारों उदाहरण ऐसे मिलते हैं जो सत्संग सत्संग की वजह से श्री हरि की प्राप्ति हो गई किसी भक्त को। केवल सत्संग ही है जिससे आध्यात्मिक बल बढ़ता है। भोगों से विरक्ति तभी आएगी जब आप सत्संग करेंगे। बिना सत्संग के वैराग्य संभव नहीं है, विरक्ति संभव नहीं है, और श्री नाम जप में श्रद्धा भी संभव नहीं है। तो श्री नाम जप करने के लिए या श्री नाम जप में रुचि और श्रद्धा बढ़ाने के लिए ये आवश्यक है कि हम सत्संग करें। अभी मॉडर्नाइजेशन में, मॉडर्न वर्ल्ड में तो सत्संग के हज़ारों तरीके निकल आए हैं, तो आप किसी भी तरीके से सत्संग कीजिए, उन लोगों का संग कीजिए जो श्री हरि नाम प्रभु के प्रति समर्पित हैं, श्री हरि नाम प्रभु के प्रति आश्रित हैं। तो उनका उनका जब आप संग करेंगे तो आपके ऊपर भी वो रंग आएगा। जैसा संग वैसा रंग, ये हर जगह हम जानते हैं, देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं। तो श्री हरि नाम प्रभु के प्रति श्रद्धा, प्रेम और समर्पण, आश्रय बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहिए, क्योंकि कलयुग में और कोई उद्धार का साधन है ही नहीं। श्री हरि नाम प्रभु की जय।